Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, EVAP यानी कि Evaporative Emission Control System, ये एक ऐसा सिस्टम है गाड़ियों का जो कि कार्स में तो बहुत पहले से 1970s से यूज़ किया जा रहा है और Bikes में भी पिछले कुछ समय से, पिछले कुछ सालों से इस सिस्टम को दिया जा रहा है। खास करके जो KTM का RC और ड्यूक सीरीज की बाइक है वहां पे EVAP system होता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे Bikes है जहां पे EVAP system को अब दिया जा रहा है। तो फ्रेंड्स, एग्जैक्टली ये जो EVAP system है वो किस तरह से काम करता है, इसे डिटेल में बताने से पहले मैं आपको पहले ये बता देता हूं कि EVAP system क्या काम करता है। अब फ्रेंड्स देखिए, आपकी गाड़ी के fuel tank के अंदर में जो Petrol है, जब वो Petrol वेपर यानी कि भाप में बदल जाता है तो इस EVAP system का काम ये होता है कि वो Petrol वेपर जो गाड़ी का fuel tank का कैप है या जो फ्यूल लाइन है वहां से बाहर नहीं निकले। ये EVAP system उस Petrol वेपर को भी इंजन के अंदर में भेजता है और ये जो Petrol वेपर है, जो भाप बना हुआ Petrol है, वो भी इंजन में पावर प्रोड्यूस करने के काम में आ जाता है। अब ये सब कैसे होता है मैं आपको ये डिटेल में समझाता हूं। तो फ्रेंड देखिए, बेसिकली इस सिस्टम में ये होता है कि एक लिक्विड वेपर सेपरेटर होता है। इसका काम ये होता है कि जो वेंट लाइन है वहां पे सिर्फ और सिर्फ जो Petrol वेपर यानी कि भाप में बदल गया वही जाए, जो Petrol अभी भी Petrol tank में लिक्विड के फॉर्म में है वो ये जो हमारा सेपरेटर है वो उसे वेंट लाइन में जाने से रोकता है। साथ ही यहाँ पे एक EVAP वेपर canister होता है, स्मॉल छोटा सा प्लास्टिक या फिर स्टील का बना हुआ रेक्टेंगुलर या फिर जो राउंड शेप का ये canister होता है, एक कंटेनर होता है। अब देखिए, जब आपकी गाड़ी के fuel tank के अंदर में जो Petrol है जो कि भाप में वेपर में बदल गया है, वो क्या होता है कि वेंट लाइन से होकर इस canister के अंदर में चला जाता है। अब इस canister के अंदर में एक एक्टिवेटेड चारकोल होता है जो कि स्पॉन्ज की तरह काम करता है और ये जो चारकोल होता है वो जो Petrol वेपर fuel tank से आया है उसे स्टोर करके रखता है और एब्जॉर्ब कर लेता है और तब तक स्टोर करके रखता है जब तक गाड़ी के इंजन को आप स्टार्ट नहीं करते हो, इंजन गर्म नहीं होता है और जब तक गाड़ी रनिंग कंडीशन में नहीं आ जाता है। जैसे ही गाड़ी रनिंग कंडीशन में आ जाता है, इंजन गर्म होता है, उसके बाद जो पीसीएम है या बहुत सी गाड़ियों में जो ईसीयू होता है यानी कि इंजन कंट्रोल यूनिट, वो क्या करता है कि जो canister पर्ज वाल्व है उसे ओपन कर देता है। उसके बाद ये जो Petrol वेपर है उस वाल्व से निकल के आगे जाके जो फ्यूल लाइन से होते हुए इंजन के अंदर में चला जाता है और कंबशन स्ट्रोक के टाइम पे जल के ये जो हमारा Petrol वेपर है वो भी पावर प्रोड्यूस करता है। और इस तरह से जो EVAP system है वो थोड़ा बूंद बूंद भी जो Petrol जो कि वेपर बन गया, भाप बन गया है, उसे भी यूटिलाइज करता है, Petrol को वेस्ट होने से बचाता है। और आज के टाइम पे जब Petrol इतना ज्यादा महंगा हो गया है तो ये जो सिस्टम है मेरे हिसाब से तो सभी Bikes में दिया जाना चाहिए, सभी गाड़ियों में दिया जाना चाहिए और इसलिए भी दिया जाना चाहिए क्योंकि ये जो EVAP system है वो एक तरह से आप कह सकते हो कि मेंटेनेंस फ्री होता है, बार बार इसे केयर करने का जरूरत नहीं होता है, लाइफ टाइम भी इसका बहुत ज़्यादा होता है। आप ये भी कह सकते हो कि जितना आपकी गाड़ी का लाइफ है उतना ही ये जो EVAP system के जितने भी पार्ट्स वगैरह है उनका भी लाइफ होता है, ये जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। ख़राब उसी कंडीशन में होते हैं कि अगर आप जो Petrol डाल रहे हो उसकी क्वालिटी ख़राब है, उसमें मिलावट वगैरह, उसमें गंदगी है, तो फिर वही जाके जो वाल्व वगैरह को जाम कर देता है। अनलेस अगर आप बेहतर क्वालिटी के Petrol वगैरह को डलाते हो तो ये शिकायत नहीं आता और EVAP system काफ़ी लंबे समय तक काम में आ जाता है। तो फ्रेंड्स ये एक ऐसा सिस्टम था जिसकी जानकारी बहुत से लोगों को नहीं थी। उम्मीद है कि आज के इस वीडियो से आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.